Face to face with Prakash कार्यक्रम देख रहे हैं आप और अभी हमारे साथ मौजूद हैं राजद ST- SC प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष बालेंद्र दास जी। बालेंद्र सर, लगातार आपको जो है कि तीसरी बार ये पदभार दिया गया है, कैसे निभाएंगे आप इस पद पदभार को और कैसे देखते हैं?
सर्वप्रथम आज मैं जो भारत के वीर योद्धा जो शहीद हुए हैं भारत और चाइना के बॉर्डर पर, उनको मैं नमन करता हूं और इस विकट परिस्थिति में सभी राजनीतिक पार्टी से मेरा अनुरोध रहेगा कि इस लड़ाई को, जंग को हम लोग मिलजुल कर जीते, यही मेरी पहले शुभकामना है और सच्ची श्रद्धांजलि है।
जिस तरीके से आपको अभी जिला अध्यक्ष बनाया गया है ST- SC का, तो कैसे इस पदभार को निभाएंगे और कितनी सारी चीज़ों को आप निभाने का प्रयास करेंगे?
जहाँ तक अध्यक्ष बनने की सवाल है तो हम सबसे पहले राजद के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जी, बिहार प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी जी और तेज प्रताप जी, राजमाता राबड़ी जी, मीसा जी को मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं, क्योंकि वैशाली जिला के जिला अध्यक्ष बनाए जाने पर मैं उनके प्रति आभार प्रकट करता हूं। सवाल है संगठन की, तो हमने तीसरी बार जो संगठन का भार मुझ पर दिया गया है वह सही तरीके से मैं पूरे जिला में संगठन बनाने का काम करूंगा और ज़्यादा से ज़्यादा लालू जी का जो जो मिशन है, तेजस्वी जी का जो मिशन है, जो तेज प्रताप जी का जो कार्यक्रम है, उसको मैं गांव-गांव तक पहुंचाने का काम करूंगा। और यहाँ पर जितने भी दलित वंचित समाज जो लालू जी के नाम से जाने जाते हैं, जो अधिकार लालू जी ने दिए थे, उसको हम लोग किस तरह से इस चुनाव में आगे बढ़ाएंगे, इसके लिए मैं संकल्पित हूं और संगठन को धार तार देने के लिए मैं यहाँ पर वैशाली जिला में 16 प्रखंड है, तीन नगर परिषद है और एक नगर पंचायत है। तो मैं जिला कमेटी के बहुत जल्द कमेटी बनाकर मैं प्रदेश कार्यालय जगदा बाबू के पास हमारे अनिल कुमार साधु जी हैं प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश कमेटी में सौंपूँगा और प्रखंड कमेटी बनाकर पूरे चुनाव के प्रक्रिया को मैं इस तरह से बनाऊँगा जिसमें आठों से आठों विधानसभा क्षेत्र में राजद जीते, राजद के गठबंधन के उम्मीदवार जीते। यह कार्यक्रम मेरा चल रहा है और ज़्यादा जितना भी हो सके मैं काम करने के लिए हम पर जो भार पड़ा है उसको मैं निर्वहन करने का कोशिश करूँगा।
जी, इस तरीके से एक और भी सवाल आता है, आरक्षण मुद्दे की बात आती है तो कहीं ना कहीं क्रीमी लेयर की भी बात आती है कि केंद्र में इस पर क्रीमी लेयर पे भी संशोधन चल रही है, बातें चल रही हैं। तो आपको अगर ये पदभार दिया गया है तो पार्टी तक तो आप अपनी बातों को पहुंचा ही रहे हैं, खासकर जो जनाधार है, जो वैशाली जिला के ST- SC के लोग हैं, उनके लिए आप कैसे काम करेंगे?
देखिए, यहाँ जो भी SC ST में जो बिखराव है, आप देखे होंगे कि वैशाली जिला में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जो बिखराव पैदा हुआ है वह आज से 10 साल पहले, 15 साल पहले नहीं था। जब से नीतीश जी की सरकार बनी है, रामविलास जी एनडीए में आकर दलित महादलित करके जो समाज को तोड़ने का काम किए हैं, उससे यहाँ के जो SC ST हैं उसमें टूट हुआ है। लेकिन आज के डेट में जितने भी अनुसूचित जाति के लोग हैं वह यह समझ चुके हैं कि आरक्षण जो केंद्र सरकार हमको ख़त्म करने के लिए सोच रहा है, इसके लिए अब फिर एकजुटता दिखाने की कोशिश किए हैं। आप देखे होंगे कि 2 अप्रैल 18 को जो बंद का आह्वान किया गया था, वो आप देखे होंगे कि पूरे भारत में हाजीपुर अव्वल हुआ था, जिसका नेतृत्व मैं भी किया था। और उस समय से आज जो समाज तोड़ने की बात हुई है, आज मैं जोड़ रहा हूँ। सभी समाज में जोड़ने से ही सत्ता पर कोई काबिज हो सकता है। नहीं तो हमेशा बिखराव पैदा करके आरएसएस के लोग बिखराव पैदा करते हैं और वो समाज को तोड़ते हैं। तोड़ने के नतीजा होता है कि आज हमारा आरक्षण परिवार नेता नहीं करते हैं, नेता कराते हैं सुप्रीम कोर्ट से। केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से आरक्षण परिवार करवाते हैं और रामविलास जी उसमें शरीक हैं। हमारे दलित के नेता कहे जाते हैं, लेकिन उस सरकार में मंत्री हैं। वह इसमें सिर्फ कहते हैं मैं इस्तीफा दे दूंगा। कब इस्तीफा दीजिएगा? आप तो आरक्षण को खत्म करने जा रहे हैं, आप उनके साथ एक कदम में कदम मिला के काम कर रहे हैं। कभी नीतीश जी को धोखा दे रहे हैं, कभी लालू जी को धोखा दे रहे हैं, कभी कह रहे हैं मैं केंद्र में सरकार से इस्तीफा दे दूंगा। गोधरा में भी इस्तीफा दिए थे, वो भी मैं जानता हूँ, लेकिन फिर चुनाव के समय में ही नौटंकी करते हैं, क्योंकि अभी बिहार में चुनाव है, इस्तीफा दे दूंगा दलित वोट आ जाएगा। यह दलित समझने वाला अब नहीं है। रामविलास जी पाँच साल अभी केंद्र में मंत्री रहे हैं, फिर पुनः भी हैं। क्या किए हैं दलितों के लिए, हाजीपुर के लिए? एक पासवान के कोई टिकट दे के बना दिए हैं क्या? अपने भाई चार को चार एम एस राज्यसभा और सांसद हैं, एक भी अपने किसी पासवान को दिए हैं टिकट, कोई दूसरे समाज को टिकट दिए हैं? इसीलिए वह सिर्फ राजनीति से वह अपने परिवार को सिर्फ चलाने का काम करते हैं। वह आरक्षण को समाप्त करने में अहम भूमिका है अगर तो रामविलास जी का है, क्योंकि भाजपा के साथ ही मिलकर वह काम कर रहे हैं।
रामविलास पासवान की बात ही आती है आती है सर, और कहीं ना कहीं जाप सुप्रीमो पप्पू यादव जी, अगर रामविलास पासवान की बात आई है तो कहीं ना कहीं वो एक बात कहीं वो उनके द्वारा कही जा रही है कि चिराग पासवान जी को मुख्यमंत्री का दलित चेहरा को लेके बात आई है, तो कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, जहाँ तक चिराग पासवान जी का मामला है, आपको शायद याद होना चाहिए कि 2005 में 29 विधायक बिहार में रामविलास जी के पास था। तो यह क्या नारा दिए थे कि मैं नहीं लूंगा नहीं दूंगा, अकलियत के ही मुख्यमंत्री बनेंगे, और इसके तहत बिहार में सरकार नहीं बनी और पुनः चुनाव हुआ। उस समय कहाँ थे? उस समय क्यों नहीं मुख्यमंत्री बने? किसी से समर्थन ले लेते, बन जाते, उस समय बनने का तो मौका था। दलित की बात आती है, मांझी जी भी बन के देखे हैं मुख्यमंत्री, कै दिन चल पाए? चलने के लिए क्षमता चाहिए, यहाँ जितने भी दलित के नेता हैं, पिछलग्गू हैं, पिछलग्गू बन के काम करते हैं। एक सत्ता में, सत्ता के लोभ में पड़ के वो अपने आप को नहीं समझ पाते हैं कि मैं किस पद पर हूँ। वह पद को गरिमा को नहीं समझ पाते हैं। और पद के गरिमा तक जो दलित नेता नहीं समझेंगे, वह मुख्यमंत्री क्या एक चपरासी के भी काम नहीं निभा सकते हैं। जहाँ तक मुख्यमंत्री चिराग जी के बात हुआ, आप जमुई में कितने दलित मर रहे हैं, मार खा रहे हैं, एक दिन भी देखने गए? इतना भी जितने भी हाजीपुर में या चाहे बिहार में जितने भी हत्याएँ हो रही हैं या अत्याचार हो रहा है, एक दिन भी रामविलास जी गए, चिराग जी गए? वो पप्पू यादव जी तो एक क्या बोलते हैं, एक प्रोजेक्ट करने के रूप में आए हैं, तो समझिए कि भाजपा के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। वह तो अपना एक प्रोगंडा दिए हैं कि हम किसी तरह से अपना गठबंधन बनाएं, ये सब होने वाला नहीं है।
और सर, जिस तरीके से विधानसभा भी नवंबर में होने वाली है और राजद ने आपको ये पदभार भी दिया है, तो क्या कहेंगे विधानसभा को लेकर आप कितने सजग हैं और क्या राजद पार्टी आपको भी किसी न किसी विधानसभा क्षेत्र से देख रही है या फिर आप भी फाइट करने वाले हैं?
देखिए, जहाँ तक चुनाव लड़ने और लड़ाने की बात है, हमें जिला के प्रभार मिला है, जिला अध्यक्ष हैं, और जिस समाज से हम आते हैं, यहाँ पर विधानसभा में दो सीट रिजर्व है, पातेपुर और महुआ, तो इस पर कोई मेरा पहल नहीं है, यह पार्टी का मामला है। मैं आठों विधानसभा को चुनाव जिताने के लिए मैं काम कर रहा हूँ। चुनाव लड़ाना लड़ना वह राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव जी में है या नेतृत्व तेजस्वी जी कर रहे हैं, तेज प्रताप जी कर रहे हैं, वह किनको टिकट देंगे वह मैंने जानता हूँ। मैं संगठन के काम करने के लिए हूँ और संगठन में काम करके सीट आठों जिताने का प्रयास करूँगा। यहाँ तक कि मैं दावा तो नहीं करूँगा, लेकिन आठों में आठों सीट जीतने का जो समीकरण के हिसाब से है वह जीतेगा और मैं इसके लिए काम कर रहा हूँ। चुनाव सेकेंडरी चीज़ है। मैं अभी जैसे आप चाइना के लड़ाई हो रहा है, आप महामारी, कोरोना महामारी है, हम लोग चुनाव प्रक्रिया में नहीं हैं। अभी हम जनता को सेवा करने के लिए काम कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि पूरे पार्टी मिलके चाइना से जो लड़ाई चल रहा है उसमें सहयोग मिलजुल के करे और भारत जीते, यह मेरी कामना है। और सभी नेता और मैं माने राजनीतिक पार्टी से मेरा निवेदन होगा कि सभी आदमी मिलजुल के यह जो लड़ाई है उसमें सहयोग करें। और अभी महामारी जो कोरोना का चल रहा है या जो भी है, जो हम लोग का गरीब गुरबा जो मर रहे हैं उसको दिखाने में काम करना चाहिए। चुनाव की प्रक्रिया तो चलते रहेगी, घोषणा होगा, हम लोग तैयार हैं और चुनाव लड़ने के लिए और लड़ाने के लिए भी तैयार हैं। यही मेरा माने निवेदन है।
जैसे कि आपने देखा हमारे साथ बने हुए हैं बालेंद्र दास जी, जो कि राजद के एक सजग नेता हैं। और फिर फिलहाल जिस तरीके से यहाँ विधानसभा काफ़ी नज़दीक है, हर पार्टी अपनी कमान कस चुकी है, उस संदर्भ में बालेंद्र दास जी भी अपनी बातों को रख रहे हैं। Camera person Dinesh Raj, Prakash, national news network, Hajipur.